नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अपी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing So guys आज के इस वीडियो में हम Unbox करना है बहुत ही यूनिक सा गैजट जो है एक Mini Washing Machine या फिर Foldable Washing Machine आप इसे बोल सकते हो और guys यह रहा उसका Retail Packaging Guys आप देख सकते हो कितने Compact Box Packaging में आपको यह देखने मिलता है Basically यह 2 kgs का Washing Machine है Fold करके Portably आप इसे Easily कहां पे भी Carry कर सकते हो और सबसे बढ़िया बात मतलब यह एक Electric Washing Machine है कोई भी Manual Washing Machine नहीं है Pricing बहुत ही जादा तगड़ी यहां पे रखे है उन्होंने साड़ी तीन से लेके 4000 रुपे की प्राइस में आपको यह Particular Washing Machine अविलेबल मिल जाती है So भाई मैं तो बहुत ही जादा एकसाइटेड हूँ इतनी Compact Washing Machine की Unboxing करने के लिए So let's get started बढ़के इस वीडियो शुरू करने से पहले यहां पे मैं बात करना चाता हूँ Stock Market के बारे में So बहुत सारे लोग Stock Markets में पैसा इन्वेस्ट करना चाते है Stocks में इन्वेस्ट करना चाते है Long Term Investment में और Short Term Investment में जहां पे उनको जादा से जादा Profit मिले बढ़ इसके लिए आपको एक Expert Advice की जरूरत पड़ेगी और उससे भी पहले आपको एक Demat Account की यहां पे जरूरत पड़ेगी तो यहां पे में लेके आओ Moutilal Oswal Platform और Moutilal Oswal one of the best companies है इंडिया में से जहां पे इनको more than 30 years का experience है और more than 12 lakh customers इनके साथ जुड़े हुए है और इस platform की खास बात यह है कि यहां पे आपको zero maintenance charges pay करने पड़ते हैं तो सबसे पहले यहां पे Demat Account उपन करने के लिए आपका आदार काड़, आपका PAN काड़ और bank details बस आपको submit करने हैं और जैसी आपका यहां पे Demat Account उपन हो जाएगा यहां पे यह लोग stock advisor आपको provide करेंगे जो आपको suggest करेंगा कि कौन से stocks आपको purchase करने चाहिए या फिर कौन से stocks आपको sell out करने चाहिए और प्लस यहां पे आपको welcome basket भी provide किया जाएगा जो रहेगा worth 25,000 rupees का जहां पे आपको इसके AI based tools देखने मिलेंगे जिसकी help से आप stocks purchase कर सकते हो प्लस यहां पे 3,000 के discount coupon codes भी लोग provide करेंगे और rupees 1,000 का brokerage cash back भी आपको मिलेगा तो भाई देर किस बात की? लिंक मैंने नीचे description में दे दिये है मोतिलाल ओसवाल के साथ जुड़ जाहिए और open कीजिए अपना DMAT account और अभी हम start करते हैं इसकी unboxing वीडियो के साथ यहां पे box के आगे के तरफ आपको foldable washing machine की badging दिये वो actual washing machine देखने मिलता है और यह है 2 kg का side में यहां पे आपको देखने मिलता है उसके कुछ की specification जैसे की voltage rating या फिर frequency washing power required और इसका net weight है 4 kg का और जो color है वो है blue color जैसे हम इसे unbox करते हैं सबसे पहले तो काफी बढ़िया thermocall packing में आपको यह mini washing machine देखने मिलता है portable washing machine और यहां पे आप देख सकते हो जैसी उपर का lid हम open करते है सबसे पहले आपको देखने मिलता है एक चूटा सा user manual उसे के साथ एक plastic की water outlet pipe उन्होंने provide किये जो काफी चूटी pipe है and guys that's it यही सारी चीज़े आपको इस particular washing machine के साथ देखने मिलती है तो initial first impression आप देख सकते हो कितना compactive washing machine है 4 kg का यह washing machine है मतलब portable है लिटरली आप bag में डाल के लेके जा सकते हो ऐसा यह लोग बुलते है बट इसके लिए भी बहुत बड़ी bag चाहिए आपको carry करने के लिए तो सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूँ इसके build quality की तो यहाँ पर जो overall washing machine है completely आपको plastic और silicone build में देखने मिलती है और यहाँ पर नीचे की तरफ आपको एक knob देखने मिलता है जिसकी help से आप इसे power on कर सकते हो और timer set कर सकते हो side में यहाँ पर उन्होंने water outlet का भी knob provide किया है जिसमें आपको pipe install करने है कुछ इस तरीके से और यहाँ पर side में आपको देखने मिलते है उसके कुछ electric specifications और नीचे की तरफ यहाँ पर उन्होंने उसकी extension cord provide किया जो है power cord और यह basically power cord सिर्फ half meter की power cord उन्होंने provide किया तो power cord काफी छूटी यहाँ पर आपको देखने मिलेगी and plus उसे की साथ potability के लिए यहाँ पर उन्होंने एक plastic handle भी provide किया so directly आप इसे उठा के carry कर सकते हो आपके साथ तो सबसे पहले यहाँ पर हम इसे open करेंगे so open करने के लिए बस आपको जो handle है उपर का उसे कुछ इस तरीके से pull करना है और यहाँ पर जो silicon material है वो काफी बढ़िया तरीके से expand हो जाता है और यह complete एक washing machine में convert हो जाता है बट फिर भी इसकी size काफी जादा compact रहती है यहाँ पर and guys अभी time है इसे test करने का तो सबसे पहले यहाँ पर इसे आपको normal mode में रखना है basically मतलब expand करके रखना है उसे के साथ यहाँ पर कपड़े आपको इसमें डालने जो भी आप इसमें wash कर सकते हो so on an average यहाँ पर आप एक pant या फिर दो तीन shirts डाल सकते हो इसके अंदर क्योंकि इसकी capacity है 2 kgs की और उसके बाद यहाँ पर आपका जो washing detergent है उसे आपको इसमें pour करना है and finally यहाँ पर आपको water manually pour करना है जी हाँ water आपको manually pour करना पड़ता है और भाई यहाँ पर आप दीख सकते हो जो water pour करने के बाद यहाँ पर जो side water outlet pipe है उसमें से जो पानी है वो leak होना start हो जुका है so यहाँ पर हमने एक गलती की थी तो यहाँ पर जो water outlet pipe है वो complete washing होने के बाद ही आपको attach करना है पानी remove करने के लिए और else यहाँ पर जो knob उन्होंने provide के है उसे बस आपको close करके रखना है और यह जो knob है यह भी इतना tight knob नहीं है थोड़ा बहुत water लिके होता है so यहाँ पर हमने एक plastic wrap के साथ इसे fix किया है तो यहाँ पर जो water drip हो रहा था वो यहाँ पर हमने stop किया है तो अभी हम directly इसे करेंगे power on, water वगरा सारी चीज़े pour कर दिये तो बस जो knob है उसे यहाँ पर हम rotate करते है approximately 10 minutes पर यहाँ पर मैंने set किया है और यहाँ पर आप देख सकते हो कि कैसे यह washing machine exactly work करता है so यहाँ पर इतनी भी जादा loud यह particular washing machine नहीं है clockwise और anti-clockwise यहाँ पर आपको motor की movement देखने मिलती है so यह एक-दो movement से आपको देखने मिलेंगे और बीच में एक-दो seconds का gap लेती है so practically बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पर जो washing machine यह वो wash करेंगे आपके clothes और side में जो silicon material उन्होंने provide किया है वहाँ से कोई भी water leakage यहाँ पर होता नहीं है so यह बहुत ही अच्छी बात है high quality silicon material उन्होंने यहाँ पर use किया है और उसके बाद जैसी timer यहाँ पर खतम हो जाता है जो water outlet का pipe है उसे आपको यहाँ पर connect करना है water को drip off करना है यहाँ पर और उसके बाद जो clothes से आप देख सकते हो यहाँ पर काफी अच्छी तरीके से wash हो चुके हाला कि detergent washing के बाद वापिस आपको इसमें पानी पोर करके regular wash करना है तो इतना सारा demonstration में यहाँ पर नहीं देना चाहता और उसके बाद बस आपको यहाँ पर water completely remove करना है इस particular washing machine से आपको इसे compress करना है basically push करना है कुछ इस तरीके से और फिर यहाँ पर handle को पकड़ के आप easily कहाँ पर भी इसे carry कर सकते हो क्योंकि यह portable है तो जी हाँ guys practically यह काफी बढ़िया washing machine है mini washing machine मतलब world smallest washing machine यह lightweight है easily कहाँ पर भी इसे carry कर सकते हो expand होता है यह जी हाँ guys यह जो particular washing machine है इसमें मुझे बस एक ही इसका drop है कि यहाँ पर जो इसका water outlet knob है उसमें से पानी थोड़ा बहुत यहाँ पर leak हो रहा था बट जी हाँ हमने यहाँ पर plastic यूज करके उसे manage कर लिया है और I hope बाकी units में ऐसा problem ना आ है but guys overall यह काफी बढ़िया washing machine है pricing के अगर मैं इसके बात करूँ तो 3,500 से लेके 4,000 रुपीज की price में आपको यह available मिल जाता है warranty की अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ तो seller यहाँ पर 6 months की warranty provide कर रहे है चाइना का ही माल है basically तो warranty seller provide कर रहे है तो कितनी legit warranty है मैं guarantee नहीं कर सकता but मुझे तो भाई यह concept काफी जादा पसंद आया so अगर किसी को इसे purchase करना है तो link में नीचे description में दे दूँगा वहाँ पर जाके आप इसे purchase कर सकते हो so guys बस यही था आज का यह वीडियो I hope आपको यह वीडियो पसंद आओगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो please इस वीडियो को like कीजिए और ऐसी ही tech related unboxing के लिए please subscribe कीजिए हमारे channel को और दोस्तो और इक important बात please मेरा facebook page और instagram page भी like कीजिए तो दोस्तों मिलते आगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद